हेलो दोस्तों, नमस्कार, सत श्री अकाल। एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है arcvila Interiors पे। अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब बटन को प्रेस कर दें, साथ में बेल आइकन होगा उसको भी प्रेस कर दीजिएगा, जिससे फ्यूचर की अपकमिंग वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले आएगी। अगर आप अपने घर में paint कराने के बारे में प्लान कर रहे हैं देन ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, बिकॉज आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं what are the top five medium range paint जो कि आप अपने घर में यूज़ करा सकते हैं। Medium range paint का मतलब है कि जो जिसका बजट ना ही बहुत कम है ना ही बहुत ज़्यादा है। ज़्यादातर लोग प्रेफर करते हैं कि जो paint वो अपने घर में कराएं वो कम बजट में हो, साथ में जो उसकी क्वालिटी हो वो बेटर हो, जो उसके एडवांटेज हो वो ज़्यादा हो, ओके, एंड लॉन्ग लास्टिंग हो। सो, उसी को ध्यान में रखते हुए मैं इस वीडियो को बना रहा हूँ। एक एक करके मैं सभी पांचों पेंट्स के बारे में डिटेल में डिस्कस करूंगा, जैसे उनके एडवांटेजेस क्या हैं, कितना कवरेज प्रोवाइड करता है, ठीक है, कवरिंग एरिया कितना है पर लीटर, आ, कितने शेड्स हैं, कॉस्टिंग क्या है एंड लाइफ कितनी है, उन सभी चीज़ों के बारे में डिटेल में डिस्कस करेंगे। सो, वीडियो को एंड तक देखिएगा जिससे आपको सारी जानकारी समझ में आ जाए। सो, चलिए फिर बिना किसी देरी की वीडियो को स्टार्ट करें। नाउ जो सबसे पहला medium range interior paint है वो है नेरोलैक ब्रांड का, जिसका नाम है नेरोलैक ब्यूटीशीन। सो चलिए इसकी प्रॉपर्टी के बारे में जानते हैं। नाउ जो सबसे पहली प्रॉपर्टी वो है it provide a good sheen finish. Sheen finish का मतलब होता है कि शाइन करेगा। जब आप इस paint को अप्लाई करेंगे देन ये जो paint है वो शाइन करेगा। सेकेंड पॉइंट है इट गेट्स ड्राई क्विकली। ये इसकी खास बात है कि ये बहुत ही जल्दी सूख भी जाता है। गुड एंटी फंगल प्रॉपर्टी, ये बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टी है इस paint की कि इसमें जो है फंगल की प्रॉब्लम नहीं आती है। जनरली होता क्या है कि जो लो बजट paint होते हैं या लोकल brands की जो पेंट्स होती हैं, अगर उनको आप जब आप कराएंगे ना तो कुछ टाइम बाद कभी वो मॉइस्चर के कांटेक्ट में आने की वजह से होता क्या उसमें फंगल आ, उसमें लग जाते हैं। सो जो फंगल लगते हैं ना वो क्या करते हैं, धीरे धीरे paint को ख़राब कर देंगे एंड साथ में जो वॉल होता है उसको भी वो इफेक्ट करता है। सो, इस paint में ये खास बात है कि फंगल जो है उसमें लगने ही नहीं देगा। Now also it has good washable property. ये भी बहुत अच्छी प्रॉपर्टी है इसकी कि मान लीजिए कभी इसमें दाग धब्बे लग गए, सो ईजिली ये आप इस पर वॉश कर सकते हैं। अगर इसकी प्राइस की बात करें सो फाइव थाउजेंड रुपीज़ पर ट्वेंटी लीटर जो है कॉस्टिंग आती है। ट्वेंटी लीटर का अगर आप बकेट लेते हैं एंड अगर आप कलर किसी भी कलर को चूज़ करते हैं देन आपको उसका एक्स्ट्रा कॉस्ट देना होगा। अगर कलर शेड्स की बात करें तो इसमें 2000 प्लस कलर शेड्स आते हैं। एरिया कवरिंग की बात करें तो 110 मीन्स 110 square feet per litre company claim करती है डबल कोट। एंड अगर लाइफ की बात करें तो सेवन प्लस ईयर्स की इसकी लाइफ होती है। सो, जो मैंने भी प्रॉपर्टी बताई है वो नेरोलैक ब्यूटी शीन का है एंड ये paint ना ही ज़्यादा महंगा है ना ही बहुत सस्ता है एंड इसकी प्रॉपर्टी बहुत ही अच्छी है। सो आप इस paint को अप्लाई करा सकते हैं। नाउ चलिए अब सेकेंड paint की बात करते हैं जो कि आता है asian paint ब्रांड का एंड इस paint का नाम है एप्कोलाइट प्रीमियम इमल्शन। ये medium range का paint है एंड इस पे भी आप जा सकते हैं। सो चलिए इसकी प्रॉपर्टी की बात करते हैं। सो सबसे पहली प्रॉपर्टी आती है वो है protection from fungus that causes damage to your wall. So इसमें भी एंटी फंगल की प्रॉपर्टी है। It provides a rich and smooth matte finish. इस paint की खास बात यह है कि इसमें आपको एक स्मूथनेस मिलेगी, स्मूथनेस ज़्यादा रहेगी, लेकिन मैट फिनिश आपको मिलेगा, शाइन फिनिश नहीं मिलेगा। मीन्स ये paint शाइन नहीं करता है। हाईली ड्यूरेबल है। इसकी लाइफ की बात करें तो काफ़ी अच्छी है, ठीक है। ड्यूरेबिलिटी मतलब है कि काफ़ी लंबे समय तक ये चलेगा। शेड्स की बात करें तो 2000 प्लस कलर शेड्स आपको इसमें मिलते हैं। प्राइस रेंज की बात करें तो ये वन फोर्टी रुपीज़ पर litre white colour plus colour cost extra आपको पे करना पड़ेगा। सो आप यहाँ प्राइस देख सकते हैं, काफ़ी इफेक्टिव है, लाइक कॉस्ट इफेक्टिव है एंड आप इस पे जा सकते हैं। एरिया कवरिंग की बात करें सो इसमें आपको 70 square feet per litre company claim करता है डबल कोट। देखिए अभी जो मैंने नेरोलैक की बात की और ये asian paint की हम बात कर रहे हैं, इसमें आप देखेंगे तो एरिया कवरिंग हमको कम मिल रही है। एंड लाइफ की बात करें तो फाइव प्लस ईयर्स तक ये paint आपका आराम से चलेगा। नाउ चलिए अब बात करते हैं थर्ड paint के बारे में जो कि है बर्जर ब्रांड का, जिसका नाम है Rangoli total care. Okay, so चलिए अब इसकी प्रॉपर्टी की बात करते हैं। पहली प्रॉपर्टी है prevent blackening slash darkness of wall. क्या होता है कि जनरली जब लोकल पेंट्स होता है या लो क्वालिटी के, लो बजट या लो क्वालिटी के जो पेंट्स होते हैं उनको कराने के बाद कुछ टाइम बाद आप देखेंगे कि जो कलर है वो फेड पड़ जाता है, डार्कनेस आ जाती है या कालापन आ जाता है, ठीक है, इसी को ब्लैकनिंग बोला गया है। सो इस paint को अगर आप कराते हैं तो ये चीज़ आपको देखने को नहीं मिलेगी। सेकेंड प्रॉपर्टी है it provides a rich and smooth matte finish. अभी मैंने asian paint के बारे में बात किया था जो एप्कोलाइट प्रीमियम इमल्शन, उसमें भी rich and smooth matte finish देखने को मिलेगा। इसमें भी सेम आपको uh, वही प्रॉपर्टी देखने को मिलेगी, जिसका मतलब है कि ये paint जो है वो भी शाइन नहीं करेगा। Anti fungal and anti fading properties है।
ये paint भी जो है इसमें फंगल नहीं लगेगा, ठीक है। फंगल जो लगता है वो उससे ये आपको बचाएगा, paint को बचाएगा। साथ में जो paint है वो फेड नहीं होगा, मीन्स जो जिस भी कलर का paint कराएंगे वो टाइम के साथ हल्का नहीं होगा। ओके, ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा ड्यूरेबल है, लंबे समय तक चलेगा। कलर शेड्स की बात करें तो 3000 प्लस कलर शेड्स आपको देखने को मिलेंगे। प्राइस की बात करें तो इसका प्राइस थोड़ा सा ज़्यादा है, two seventy rupees per litre white plus colour cost के लिए आपको एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ेगा। एरिया कवरिंग की बात करें तो 120 square feet per litre double coat company claim करता है। एंड लाइफ की बात करें तो फाइव प्लस ईयर्स मिनिमम ये चलेगा ही चलेगा। सो ये भी एक अच्छे कैटेगरी का paint है, अच्छे क्वालिटी का paint है, medium range है, आप इस पे भी जा सकते हैं। अगर अभी आपने देखा होगा तो मैंने जो अभी तीन पेंट्स के बारे में डिस्कस किए वो अलग अलग brands के बारे में हमने डिस्कस किया है। एंड जो अभी नेक्स्ट टू पेंट्स के बारे में डिस्कस करूंगा वो भी डिफरेंट brands के ही होंगे। एंड ये सभी पेंट्स को मैंने अप्लाई कराया हुआ है and based on my experience मैं आपको सजेशन दे रहा हूँ। सो, जो नेक्स्ट paint है वो है इंडिगो ब्रांड का, जिसका नाम है interior sheen emulsion silver series. इसमें डिफरेंट सीरीज आता है, गोल्ड सीरीज आता है, ब्रोंज सीरीज आता है, प्लेटिनम आता है। ओके, सो ये सिल्वर सीरीज है, ये medium range का paint है, बट इसकी properties की बात करें तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे properties हैं। सो, पहली प्रॉपर्टी है it has better washable property. इसमें वॉशेबल की प्रॉपर्टी काफ़ी अच्छा होता है। इस paint को आप क्लीन कर सकते हैं एंड वॉश भी कर सकते हैं जिस भी वॉल पे इस paint को अप्लाई करेंगे। सेकेंड प्रॉपर्टी है it provides a smooth sheen finish. इस paint में भी जो आपको शाइनिंग देखने को मिलेगा एंड स्मूथनेस भी काफ़ी ज़्यादा होता है। Highly durable and has good coverage area. Durability की बात करें तो ड्यूरेबल है ये paint एंड कवरेज एरिया भी काफ़ी अच्छा है। कलर शेड्स की बात करें तो 2000 प्लस कलर शेड्स आपको देखने को मिलेंगी। प्राइस की बात करें तो टू सेवेंटी रुपीज़ पर लीटर इसका वाइट कलर का कॉस्ट है एंड अगर आप कोई कलर लेते हैं तो उसके लिए एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ेगा। एरिया कवरिंग की बात करें तो इसमें भी 130 square feet per litre double coat company claim करती है एंड लाइफ की बात करें तो फाइव प्लस ईयर्स की इस, इसकी लाइफ होती है। देखिए जितने भी ये मैं medium range paints के बारे में डिस्कस कर रहा हूँ, इनकी जो लाइफ है वो सभी पेंट्स की जो है मिनिमम फाइव ईयर्स तो होती ही होती है। ओके, एंड इवन ये सेवन ईयर्स तक भी चलते हैं अगर वॉल की कंडीशन काफ़ी अच्छी है then. Now चलिए लास्ट paint के बारे में बात करते हैं। जो ये लास्ट paint है ये ड्यूलक्स ब्रांड का आता है एंड जिसका नाम है Dulux super clean three in one. ये भी medium range paint है एंड इसकी भी प्रॉपर्टी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। सो, पहली प्रॉपर्टी है कि एक्सीलेंट स्टेन रेजिस्टेंस।
इसमें स्टेन रेजिस्टेंस की क्वालिटी प्रॉपर्टी बहुत ही अच्छी होती है। स्टेन का मतलब होता है दाग धब्बे। इसमें दाग धब्बे अगर लग भी जाते हैं तब भी इस paint पे कोई भी असर नहीं होता है, ईजिली वो क्लीन कर सकते हैं। It provide a medium sheen finish. इसमें जो शाइनिंग की जो प्रॉपर्टी है वो कम होता है as compare to other paints जो भी अभी हमने डिस्कस किया है। It gets dry quickly, ये भी बहुत जल्दी paint सूख जाता है। एंटी फंगल की प्रॉपर्टी इसमें अच्छी होती है, इसमें भी फंगल नहीं लगेगा। Also it has medium washable property. अगर वॉशेबल प्रॉपर्टी की बात करें तो इसमें उतना अच्छा आ, नहीं है, मीन्स आप इसको डायरेक्टली पानी से धुल मत दीजिएगा जिस भी वॉल पे paint कराइएगा। बेटर होगा कि आप जो है वेट कपड़े से, ठीक है, मीन्स गीले कपड़े से आप इसको क्लीन कर सकते हैं वॉल को, लेकिन डायरेक्टली पानी से अगर आप वॉल को क्लीन करेंगे, वॉश करेंगे, देन ये प्रॉब्लम क्रिएट हो सकता है। दैट इज वाई यहाँ पे मेंशन है it has medium washable property. Okay, when it gets dry the surface become tough and hard. सूखने के बाद ये जो इसका जो सरफेस होता है, जो फिल्म, जो paint का फिल्म होता है, लेयर होता है ना, वो बहुत हार्ड और टफ बन जाता है, जो कि एक बहुत ही अच्छी प्रॉपर्टी है इस paint की। प्राइस की बात करें two eighty rupees per litre white colour and colour के लिए आपको एक्स्ट्रा कॉस्ट देना पड़ेगा। शेड्स की बात करें तो two thousand plus colour shades इसमें मिल जाएंगे आपको। एरिया कवरिंग की बात करें तो 110 स्क्वायर फीट से लेके 130 square feet double coat per litre company claim करता है। अगेन अगर लाइफ की बात करें तो फाइव प्लस ईयर्स की इसमें भी लाइफ आपको देखने को मिलेगी। सो, जितने भी अभी हमने पेंट्स की बात किया है उसमें अगर आप प्राइस की बात करेंगे तो जो asian paint का मैंने अभी डिस्कस किया था उसका जो प्राइस है वो लमसम वन फोर्टी फिफ्टी रुपीज़ तक आपको मिल जाएगा। बाकी जितने पेंट्स हमने डिस्कस किए हैं वो 200 प्लस में ही आपको आ, मिलेगा। बट ये medium range के paint है एंड इनकी प्रॉपर्टी बहुत अच्छी है। सो, अगर आप चाहते हैं कि कम बजट में अच्छा paint कराएं, अच्छे टाइम तक जो है वो paint जो है सस्टेन करे, देन आप इस paint को इन इनमें से किसी भी एक paint को आप प्रेफरेंस दे सकते हैं। मैंने इन सभी पेंट्स को अप्लाई करवाया हुआ है अपने प्रोजेक्ट्स में एंड काफ़ी अच्छा रिस्पॉन्स देखने को मिला है। बट ध्यान रखिएगा कि जिस भी वॉल पे paint अप्लाई कराइएगा उस पे जो है कोई नमी ना हो, अदरवाइज़ कितना भी अच्छा paint उस पर कराएंगे ना वो paint धीरे धीरे ख़राब हो ही जाएगा। ठीक है, तो ये चीज़ आप थोड़ा सा चेक कर लीजिएगा कि किसी भी जिस भी वॉल पे आप paint अप्लाई करें उसमें नमी ना हो, खासकर ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अगर नमी है देन आपको वाटर प्रूफिंग कराना होगा, उसके बाद ही आप paint अप्लाई कराएं। ये मेरा एक सजेशन होगा। मैंने ऑलरेडी Paint का प्रोसेस कैसा होता है उस पर मैंने वीडियो बनाया हुआ है। डिफरेंट डिफरेंट brands पे इंटीरियर एंड exterior paints के बारे में मैंने डिटेल में डिस्कस किया हुआ है, जैसे बर्जर हो गया, नेरोलैक हो गया, asian Paint हो गया, इन सब के बारे में मैंने डिटेल में वीडियो डिस्कस किया हुआ है, ओके, बनाया है, आप जाके देख सकते हैं। मैं कमेंट सेक्शन में जो है सभी लिंक्स शेयर कर दूंगा आपके साथ, आप जाके उस वीडियो को भी देख सकते हैं for better clarification. I hope आपको ये जो वीडियो है अच्छी लगी होगी, जो भी हमने इंफॉर्मेशन बताया आपको अच्छा पसंद आया होगा। अगर कोई भी डाउट है तो आप कमेंट सेक्शन में लिख के पूछ सकते हैं। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसे ही चैनल को सपोर्ट करते रहिए। सो चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए थॉट के साथ। तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।